नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम Media Manthan में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. पूर्वोत्तर के तीन प्रमुख राज्यों असम, अरुणाचल और Manipur में भीषण बाढ़ का पानी अब धीरे-धीरे उतर रहा है। हालांकि असम के कई हलकों में हालात अब भी खराब हैं। इन तीनों राज्यों में बाढ़ में दर्जन भर से ज़्यादा लोग मारे गए। हजारों परिवारों के रिहायशी घर बाढ़ की तांडव लीला में गुम हो गए। लाखों प्रभावित हुए, करोड़ों का नुकसान हुआ। इससे पहले Manipur को एक और सदमा लगा। राज्य विधानसभा में भूमि मसले से जुड़े कुछ कानून क्या पारित हुए। चार आदिवासी बहुल पर्वतीय जिलों चांदेल, उखरूल, सेनापति और चूड़ाचांदपुर में तूफान मच गया। चूड़ाचांदपुर में इसकी तीव्रता इतनी ज्यादा थी कि महज दो दिनों के अंदर आठ लोग मारे गए और अनेक घायल हो गए। गोलीकांड और आगजनी से Manipur की अशांति और बढ़ गई। लेकिन राष्ट्रीय मीडिया में इन दोनों मसलों को लेकर ज्यादा कुछ नहीं बताया गया। पहले दूसरे दिन Manipur की हिंसा पर अखबारों, चैनलों में खबरें आई, कुछ लोक प्रसारकों ने चर्चा भी कराई, पर ये दोनों मसलों को जिस गंभीरता और तवज्जो की दरकार थी वह राष्ट्रीय मीडिया के बड़े हिस्से में कहीं नहीं दिखी। मीडिया के जरिए बड़े सियासतदानों, हुक्मरानों तक बात पहुंचती, शायद पीड़ित मनुष्यता पर उनका ज़्यादा ध्यान जाता, पर मीडिया में शीना इंद्राणी, राधे माँ या फिर धर्म कर्म की रंग बिरंगी कहानियां छाई रहीं। एक चैनल के लाइव डिस्कशन में तो टीआरपी बटोरू इतनी गर्मी पैदा की गई कि तथाकथित दो कथित धर्माचार्यों के बीच हाथापाई तक हो गई। Media Manthan के आज के अंक में हम पूर्वोत्तर के मसले पर मीडिया Coverage के इसी पहलू पर बात करेंगे। बातचीत के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं चार खास मेहमान। हमारे साथ हैं बिनालक्ष्मी, जानी मानी सामाजिक कार्यकर्ता, लेखिका। हमारे साथ हैं कल्याण बरुआ, वरिष्ठ पत्रकार, असम ट्रिब्यून जो नॉर्थ ईस्ट का एक बड़ा अखबार है उसके दिल्ली में ब्यूरो चीफ हैं। हमारे साथ हैं दीपक दीवान, नॉर्थ ईस्ट सन के एग्जीक्यूटिव एडिटर, और साथ में हैं नितिन सेठी, बिजनेस स्टैंडर्ड के वरिष्ठ पत्रकार। हम आप चारों लोगों का स्टूडियो में स्वागत करते हैं और शुरुआत हम दीपक आपसे करते हैं। खासकर आ, हम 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 बाढ़ के बारे में शुरू करते हैं यहाँ से, क्योंकि ये भी हाल में आ, पानी तो उतरा है, ये बात सही है, लेकिन अभी असम के कुछ एक इलाके अभी भी हालात वहाँ बताया जाता है कि नाजुक है। लेकिन जिस तरह का Coverage खासकर इस विभीषिका के बारे में मेन स्ट्रीम मीडिया में दिखा आपको, आप कितने संतुष्ट हैं और इस तरह क्यों होता है बार बार कि नॉर्थ ईस्ट का जब बड़ा मसला आता है तो राष्ट्रीय मीडिया आमतौर पे वह गुल दिखाई देता है, लगता है कुछ है ही नहीं है वहाँ।
देखिए, अगर आप पिछले साल से इस साल बाढ़ की स्थिति, स्पेशली असम की जब बात करते हैं, कंपेयर करेंगे, पिछले सालों से कंपेयर करेंगे, जान माल का नुकसान ज़्यादा नहीं हुआ। तो ये मेरे ख्याल से जो दूसरे जो नेशनल मीडिया है उनके लिए ये खबर नहीं बनती, जब तक लोग ना मरे और कितने लोगों की डेथ हुई उससे न्यूज़ बनती है। यहाँ पे ये बड़ी शर्मनाक स्थिति है कि क्या नॉर्थ ईस्ट सिर्फ कैलेमिटीज़ या ह्यूमन जो डेथ होती है उससे बन के ये हेडलाइन बनेगी तभी छापेंगे ये लोग क्या?
लेकिन दीपक, वहाँ मौतें हुई हैं Manipur से लेकर के आप अगर असम का देखिए तो खैर वही एक मुद्दा नहीं है।
जी जी।
हमारा कहना है कि नॉर्थ ईस्ट में, पूर्वोत्तर के राज्यों में बाढ़ एक प्रक्रिया बन गई है। आए दिन बाढ़ आती है, हम वहाँ से बिजली लेना चाहते हैं, हम वहाँ से तमाम चीज़ें पैदा करना चाहते हैं, वाटर रिसोर्सेज का भरपूर जितना इस्तेमाल हो सकता है हम उतना करना चाहते हैं, प्राइवेट कंपनियों को हम दौड़ा रहे हैं, हम विदेशी पूंजी भी अगर लग जाए तो वो भी तैयार हैं, लेकिन वहाँ के लोगों के लिए जानमाल की जो सुरक्षा है, खासकर पानी से, खासकर बाढ़ से, इतने वर्षों से विभीषिका है, लेकिन उसके बारे में आपको क्या लगता है, एक दबाव जो बनता आई मीन सियासतदानों पर, हुक्मरानों पर, योजनाकारों पर, वो मीडिया अगर उसको एक प्रॉपर Coverage करता तो शायद उसका एक दबाव बनता।
जी। बिल्कुल। जी। जी, हर साल जब भी बाढ़ आती है असम में ये मुद्दा उठता है कि जी इस बाढ़ को ईयरली जो ये it is taken as a event हर साल होता है, इसको कैसे कंट्रोल में किया जाए। उसी टाइम योजना बनती है और उसके बाद इवन राज्य सरकार भी भूल जाती है असम में भी। ये मुद्दा एक ऐसा है, ये इसका जो सोल्यूशन है लॉन्ग टर्म प्लानिंग करके ख़त्म करना चाहिए ताकि हर साल जान मान का नुकसान ना हो।
नितिन, आप काफ़ी आपने कवर भी किया है और इन्वायरमेंटल issues को जान आप अच्छी तरह समझते हैं, जल संसाधन से जुड़े पहलुओं को भी देख रहे हैं। आपको क्या लगता है इस बारे में, क्यों नॉर्थ ईस्ट का यह जो पहलू है, जो बहुत सारे जिनके पहलुओं से जुड़ा हुआ है, कैसे देखते हैं आप?
इसमें मेरे ख्याल से तीन या चार चीज़ें जिनके कारण यहाँ के दिल्ली के मीडिया में खास करके नॉर्थ ईस्ट के बारे में बात कम होती है, चाहे हिंदी हो चाहे अंग्रेज़ी। एक कि यहाँ के जो मीडिया हाउसेज है वो नॉर्थ ईस्ट में कोई बिजनेस प्रॉस्पेक्ट नहीं देखते, रेवेन्यू जनरेशन की ऑप्शंस बहुत लिमिटेड है क्योंकि वहाँ ग्रे इकॉनमी बड़ी है, जो फॉर्मल इकॉनमी है बहुत छोटी है, सेल एफएमसीजी गुड्स का कम है तो एडवर्टाइजिंग वहाँ नहीं जाना चाहती, एक वो कारण है। दूसरा कारण कि हमारे मीडिया में नॉर्थ ईस्ट से रिप्रेजेंटेशन नहीं है, जब वहाँ के लोग हैं नहीं जो वहाँ की कहानियाँ बता सके, ऑब्वियसली मुझ जैसे लोग बैठ के बताएंगे कि मैं वहाँ छः महीने पहले गया था तब मैंने ये देखा, तो मैं साल में दो बार जाऊँगा, दो बार लिखूंगा, उसके बाद वो कहानी ख़त्म हो जाएगी। तीसरा, हम लोगों के बीच में कल्चरल डिफरेंस जो रहा है वो इंक्रीज ही हुआ है पिछले पचास साल में, एंड I don't think किसी ने भी ना इधर की सरकारों ने या हम ना ही एज अ सोसाइटी हम लोगों ने कुछ कोशिश करी है कि उस जो चिकन नेक है उसको ब्रीच करके हम दूसरी साइड मेंटली जा सके। तो I think ये तीन चार चीज़ों का एक साथ मैनिफेस्टेशन है जो हमें दिखता है फाइनली कि स्पोरेडिकली खबर आती है। अब जैसे बाढ़ की बात कर रहे थे, बाढ़ हर साल आती है, वहाँ का एक नेचुरल प्रोसेस है ब्रह्मपुत्रा का कि बाढ़ आएगी। सवाल ये नहीं कि बाढ़ आ रही है लोग तबाह हो रहे हैं कि नहीं, लेकिन सरकारें क्या कर रही है, क्योंकि हम लोग उस एरिया को एक बॉर्डर के तरीके से ट्रीट करते हैं, एक किसी के घर के तरीके से नहीं, इसलिए हम सोच भी नहीं पाते कि किसी का घर तबाह हो रहा है। हम हमेशा यही सोचते हैं कि हमारी बॉर्डर सिक्योर है कि नहीं, तो जब तक बॉर्डर का सवाल नहीं आता हम लोग पीछे हट जाते हैं।
किसी नेशनल सिक्योरिटी का इशू जब वो बन जाता है तो हम फिर थोड़ा दिन चिल्लाते हैं, फिर घर चले जाते हैं अपने। तो जब तक हम उस जगह को एक घर की तरह नहीं देखेंगे किसी आदमी का, वो कभी रिजॉल्व नहीं होगा मेरे ख्याल में।
कल्याण बरुआ, जो नितिन कह रहे हैं बहुत महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं कि दो पहलू खासकर उभरता है इस बातचीत में कि एक तो हम उनको पराया सा समझते हैं और दूसरा पहलू कि कहीं ना कहीं हमारे मीडिया में आ, ये डाउन मार्केट अप मार्केट का जो एक प्रबंधकीय कंसेप्ट है, जो मैनेजमेंट हमें सिखा रहा है और एडिटर्स को भी, जर्नलिस्ट को भी कि भाई अप मार्केट की तरफ जाओ, डाउन मार्केट की तरफ ना जाओ, तो वहाँ से रिसोर्सेज, आपको विज्ञापन नहीं मिलना है, आपको खरीदार नहीं मिलने हैं, आपको पैसा नहीं मिलना है। तो ये दो पहलू आप क्या समझते हैं, क्षेत्रीय जो अखबार वहाँ के हैं उन्होंने कैसे कवर किया और क्या जो रीजनल आई मीन स्तर पर जो बड़े चैनलों के, बड़े अखबारों के रिप्रेजेंटेटिव नॉर्थ ईस्ट में हैं, क्या उनकी जो खबरें हैं खासकर गुवाहाटी से, ईटानगर से या इम्फाल से, क्या वो खबरें दिल्ली के, मुंबई के डेस्क पे आके उनका क्या दम तोड़ देती हैं? क्या ये पहलू है?
अनफॉर्चुनेटली जितने नेशनल चैनल्स हैं उन्होंने अपने सारे रिप्रेजेंटेटिव नॉर्थ ईस्ट से हटा लिए हैं। अब नॉर्थ ईस्ट का जो Coverage जो भी होता है, कभी जैसे इंसिडेंट अभी Manipur में हो गया या कहीं और मिलिटेंट किलिंग हो गए थे, तो तब वो कलकत्ता ब्यूरो से भेज देते हैं, लोग कवर करते हैं, वापस चले जाते हैं। तो एक प्रॉब्लम तो वो है। दूसरी रीजनल पेपर्स में या रीजनल चैनल्स जो हमारे काफ़ी सारे रीजनल चैनल्स हैं आजकल, एटलीस्ट गुवाहाटी बेस Manipur में भी है, शिलांग में भी है, ये रीजनल पेपर्स तो फ्लड्स कवर करते हैं, हम करते रहते हैं और नेशनल चैनल्स भी करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम रीजनल चैनल्स में भी ये है कि जो असम बेस्ड चैनल है वो Manipur के ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं। जैसे नेशनल मीडिया रीजनल मीडिया को या असम के नॉर्थ ईस्ट के मीडिया को इग्नोर कर रही है, गुवाहाटी बेस्ड चैनल ये Manipur को इतनी डीपली कवर नहीं करता, वो Manipur के मीडिया ही करता। वो एक पता नहीं क्यों डिफरेंसेस एडिटोरियल इसमें आ गए कि एडिटोरियल थिंकिंग में आगे प्रोसेस ये है कि असम के लोग Manipur के इंसिडेंट देखना पसंद नहीं करेंगे या मिजोरम के इंसिडेंट पसंद नहीं करेंगे या मेघालय वाले सोचेंगे असम को क्या दिखाएं।
इन ग्लोबलाइजेशन के दौर में खबरों का लोकलाइजेशन हो रहा है।
लेकिन हाँ, ये मार्केट फोर्सेस का तो एक फोर्स प्ले है ही।
क्या अभी ना, क्या इस ग्लोबलाइजेशन के दौर में खबरों का लोकलाइजेशन हो रहा है, खासकर नॉर्थ ईस्ट के कॉन्टेक्स्ट में या पूरे देश में वैसे भी? जी,
First is India 1.3 billion population है, उस पर नॉर्थ ईस्ट का 45 मिलियन है उस पर, तो नंबर्स काउंट्स मैटर करते हैं इस देश में, ठीक है, in politics, in how how things are done, that is number one. Number two is not just that, the other aspect of जो नॉर्थ ईस्ट क्या है, जो नितिन जी ने बहुत अच्छे से बात बोली थी कि हम लोग अपना नहीं समझते। It's अपने अपने लोगों को दुख होता है तो हम जाके हेल्प करेंगे।
भी अपना
Why did we go and help in Nepal? And why not when the floods are there, you know? So it's about empathy. वो empathy नहीं है। And we cannot blame this कि पूरा देश को हम blame नहीं कर सकते।
हम्म।
This is because हमने 68 years failures of letting the rest of the India understand North East क्या होता है। North East is home to 45 million citizens, उसमें 272 ethnic groups है। वो लोग भी बाकी भारत की तरह आराम से जीना चाहते हैं, प्यार से जीना चाहते हैं। इस जगह को ऐसा हिंसा जगह बनाया है, उसको उस पे वहाँ पे हाँ वो या
हम बिना बिना हम उस पर उस पहलू पर आएंगे, ए, एक छोटे अंतराल के बाद आएंगे, लेकिन हम स्पेसिफिक ये समझना चाहते हैं कि इतनी बाढ़ इस बार रही और और गांव के गांव उजड़ गए और और तबाही का आलम यह है कि आगे के महीनों में खाने पीने के लिए, जीने के लिए लोगों को I mean सारे रिसोर्सेज ख़त्म हो गए हैं, लेकिन वहाँ के सियासतदान, वहाँ के हुक्मरान की तरह हमारी मीडिया के लिए भी वो बड़ी बात नहीं है।
but in the flood situation हाँ। बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम्म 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 बिल्कुल। Manipur में 200 इयर्स में सबसे बुरी बाढ़ आई थी। 90 परसेंट Manipur का क्रॉप प्रोडक्शन ख़त्म हो गया, वैली और हिल में दोनों तरफ में। That is वो फूड सिक्योरिटी बिग बहुत ये मसला होगा नेक्स्ट आने वाले साल में भी। Now majority of the media वो फोकस नहीं करते, that is true, but why क्यों नहीं फोकस नहीं करते, this is up to us as citizens, as media persons.
to या या
And the other issue is
लेकिन लेकिन जो आ, कल्याण कह रहे हैं, हम अपने दर्शकों के लिए, क्योंकि आ, आ, हमारे चैनल को जो लोग देख रहे हैं आ, वो जानना चाहेंगे कि ये क्या वजह है कि दिल्ली या मुंबई में लोग अगर ये उपेक्षा दिखाते हैं, इग्नोर करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं, तो बात आ, आ, ये भी कहीं से भी तार्किक नहीं है, लेकिन आखिर असम का मीडिया Manipur को क्यों नहीं दिखाना चाहता, ये क्या भेदभाव है?
हाँ हाँ हम्म हाँ हाँ जी, दैट इज़ पॉलिटिक्स. इस देश में वही पॉलिटिक्स चलता है। मणि दिल्ली से Manipur में रोज़ पांच फ्लाइट्स जाते हैं। इंडिगो का पहला फ्लाइट दिल्ली टू इम्फाल है, ठीक है। So it is total nonsense कि इट्स अनरीचेबल एरिया, हम नहीं जा सकते। इफ़ आप लोग न्यूयॉर्क पहुंच सकते हैं media in India, why can't they reach Manipur? New York is closer to India, London is more closer to India than the rest of the Northeast, okay? It's a mental block.
mental.
It's a mental block.
हम हम इस पहलू पर कल्याण अभी आएंगे।
Market फोर्सेस हाँ हाँ।
हम एक दूसरे नॉर्थ ईस्ट से जुड़ा जो एक मसला है, खासकर Manipur का, जिस तरह Manipur आ, सितंबर की पहली तारीख से लेकर और काफ़ी दिन तक आ, आ, एक तरह से वहाँ पर तूफान मचा रहा, वहाँ पर इतना जनाक्रोश खासकर पर्वतीय ज़िलों में था, खासकर तीन जो विधेयक थे भूमि से संबंधित, उसको लेकर हम उस पहलू पर भी बात करेंगे कि आखिर उसे हमारे नेशनल मीडिया ने, मुख्य धारा मीडिया ने कैसे कवर किया, क्यों इस तरह कवर किया, क्यों नज़रअंदाज हुआ वो मसला। ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। एक छोटे अंतराल के बाद हम इस पर भी आएंगे।
राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम Media Manthan में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं पूर्वोत्तर भारत का नॉर्थ ईस्ट रीजन, वहाँ के सूबों में दो बड़े मसले हाल के जो सबसे प्रासंगिक, सबसे ज्वलंत और चिंताजनक जो स्थितियाँ पैदा करते हैं, हम उन पर बात कर रहे हैं कि उनको भारतीय मीडिया, खासकर मुख्य धारा मीडिया ने कैसे कवर किया। कल्याण, हम Manipur में जिस तरह तीन विधेयक भूमि से जुड़े उनको पारित किया गया और मामला पहले से चल रहा था, जब विधेयक पारित हुए उसके बाद अचानक तूफान सा मच गया। हमने देखा कि मुख्यधारा मीडिया में रिपोर्ट हुआ, ऐसा नहीं है, लेकिन रिपोर्ट तब हुआ ठीक से जब आठ लोग मारे जा चुके थे पर्वतीय जिलों में। हमारा ये कहना है कि इस पूरे प्रकरण को, लैंड डिस्प्यूट जो भी था और जिस तरह की आशंकाएं थीं खासकर उन तीन चार जिलों में, वहाँ के लोगों के एप्रीहेंशंस को, उनकी आशंकाओं को निर्मूल करने की का काम मीडिया में हो सकता था। अगर अगर आशंकाएं थीं तो, और अगर सवालात थे तो उन सवालों को भी उभारा जा सकता था। क्या हम मिस किए मीडिया के लोग कहीं ना कहीं इसको? सियासतदानों की बात हम नहीं कर रहे हैं यहाँ, हम योजनाकारों के बारे में भी नहीं बात कर रहे हैं, हम अपने गिरेबां में क्या झांक सकते हैं आज? आप क्या क्या, क्या कहना है?
सबसे एक इंटरेस्टिंग बात मैं बताना चाहता हूँ, मैं मेरा ऑफिस I N S building में है। आज से तीन चार दिन पहले मुझे दो तीन लोग मिलने आए, मेरे ही कलीग्स रिपोर्टर्स। वो बोले कि आपसे थोड़ा टाइम चाहिए, बात करना है। किसके बारे में? बोलता Manipur के बारे में। बोला किस लिए, मतलब Manipur का क्या बोलते हैं, जो वायलेंस है, क्या हो रहा है, क्या मतलब पेपर पेपर देख लीजिए, गूगल सर्च कर लीजिए। तो उसने कहा कि नहीं नहीं, हमें एक्चुअली मीडिया से बहुत कम खबर मिल रही है और हमें जो कि ऑफिस से डायरेक्शन मिला है कि हमें आर्टिकल लिखना है इस पर, तो आप बताएंगे ज़रा। तो मैंने कहा, मैं समझा दिया मैंने, लेकिन ये मीडिया के लोगों का हाल है। तो अब ये इमेजिन कीजिए कि जनरल पब्लिक का क्या नॉलेज होगा, जो एक बंदा दिल्ली में है या बम्बई में है, उसको कहाँ से खबर मिलेगी जब कोई चा-, सारे चैनल्स इग्नोर कर दिए। Manipur में मेजर इंसिडेंट है ये, ये मेजर इशू है, बहुत बहुत बड़ी घटना है ये, और इसके बहुत सीरियस इम्प्लीकेशंस है।
बहुत बहुत बड़ी घटना है।
अभी तक तो गवर्नर ने साइन नहीं किया, अब गवर्नर साइन करने के बाद क्या होगा ये पता नहीं Manipur में।
नितिन, अगर देखा जाए Manipur के इस प्रकरण को तो आ, मुझे याद नहीं आ रहा है, आप लोग ज़्यादा जानते होंगे क्योंकि एक्सपर्ट हैं इस विषय के, लेकिन पहली बार काफ़ी वर्षों बाद देखा गया कि कुकीज़ और नगाज ये दोनों जो आ, आ, लोग हैं वो काफ़ी हद तक इस मुद्दे पर एक जैसी आवाज़ निकाल रहे थे कि भाई ये हमारे जो भूमि के अधिकार हैं परंपरागत, उस पर हमला होगा। इससे ये बात अगर मीडिया में रीजनल स्तर पर आ रही थी, क्षेत्रीय स्तर पर आ रही थी, क्या इसको हमारे नेशनल मीडिया में यह एक मुद्दा इसलिए नहीं बना कि ये सुदूर के कुछ पर्वतीय लोगों की कहानी थी, जबकि हम उनकी कहानी को जब वो राष्ट्रव्यापी रूप ले लेती है तो कहते हैं कि हिस्ट्री का एक नया चैप्टर आज बनने जा रहा है। हम किसी समझौते को अगर कर रहे होते हैं, कोई संधि कर रहे होते हैं, कोई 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 नया इनिशिएटिव ले रहे होते हैं, तो हम उसको बहुत बड़ी बात बताते हैं, लेकिन जो मसले ज़मीनी स्तर पर वहाँ पर उभरते हैं तब हम बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं।
एक तो हम किस चीज़ों को वहाँ पे ज़मीना ज़मीनी मसला समझते हैं, ये समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे आपने बोला, जब तक कोई मसला नेशनल सिक्योरिटी का नहीं बन जाता वो ज़मीनी मसला नहीं कहलाता। अब जैसे आपने इंसिडेंट लिया कि चुराचांदपुर में जब इंसिडेंट हुआ तब कुछ मीडिया पहुंचा, कुछ Coverage आया आठ लोगों की मृत्यु के बाद, लेकिन हमें अभी भी नहीं ज़्यादातर लोग को मालूम कि उससे पहले दो महीने तक इम्फाल करीबन करीबन पूरा बंद पड़ा हुआ था, अस्पताल नहीं जा रहे थे, बच्चों के स्कूल की छुट्टियां हो गई थी। आप किसी और स्टेट का कैपिटल सोचिए जो दो महीने तक बंद पड़ा हो और कहीं खबर ही ना पहुंचे कि ऐसा हो रहा है। तो किस चीज़ को हम एक मस, ज़मीनी मसला समझते हैं उस इलाके में, वो हमें दोबारा सोचना पड़ेगा। अगर मैं आपको उदाहरण दूँ, आपने फ्लड्स की बात करी, Manipur में जो इंसिडेंट हुआ, ये बहुत बड़े बड़े इंसिडेंट्स है। मुझे कल ही कोई मित्र बता रहे थे, पासीघाट एक शहर है, सबसे पुराना शहर अरुणाचल का, सत्रह सौ केसेस वहाँ पे डेंगू के रजिस्टर हुए, जिस एरिया में कभी डेंगू होता नहीं था। दिल्ली में पांच डेथ या छः डेथ हो गई है डेंगू से, तो इतना हल्ला हो रहा है। यहाँ तक कभी खबर ही नहीं पहुंची है कि पासीघाट में डेंगू हुआ है, ऐसी जगह पे ना जहाँ अस्पताल है ना नॉलेज है कि डेंगू के, के साथ कैसे डील करना है। तो I think मैं उसी बात पे वापस आऊँगा कि हम वहाँ पे लोगों को उनके घरों में रहते नहीं देखते, हम देखते हैं कि लोग अपने हिंदुस्तान के बॉर्डर पे रह रहे हैं और हमें अपना बॉर्डर बचाना है। उस बॉर्डर को बचाने के लिए जितनी खबर निकालनी चाहिए हम लोग निकाल लेते हैं और भूल जाते हैं कि लोगों के साथ क्या बात करें।
बिना जो खासकर जो ये मसला जिसको लेकर Manipur इस तरह आंदोलित हुआ, इतनी हिंसा हुई, इतना टकराव और अभी भी माहौल बरकरार है, क्या आपको लगता है कि मीडिया Coverage अगर बेहतर होता तो एक कहीं ना कहीं माहौल इस प्रकार का बनता कि जो कंफ्यूजन है, जो एप्रीहेंशंस हैं, वो दूर हो सकते थे?
Yes, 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल, हम्म, yes, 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 yes,
या आपको लगता है कि ये एक ऐसा इशू है जिसकी पूरी की पूरी जवाबदेही, जिम्मेदारी जो है सियासतदानों पर, हुक्मरानों पर है, और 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 मीडिया जो Coverage नहीं हुआ वो इसलिए शायद नहीं हुआ कि पहले जो इशू उठ रहे थे, जैसा कि नितिन कह रहे हैं, वो राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा नहीं था?
hmm, yes, yes. ऐसे दोनों blame lies with both. जो Manipur में जो हिंसा हो रहा है, it's not between the hills and the valley even, it is more than पचास sixty fifty sixty years का misgovernance. Fifty sixty years of misgovernance के वजह से लोगों के अंदर एक जैसे जो इतना डिस्ट्रस्ट हो गया है, because mainly जो मुद्दे हैं जो नॉर्थ ईस्ट में चल रहा है, first what are the majority of the Manipuri is not just Kuki, Naga, Meitei, it is also Manipuri Muslim. With they also have a lot of population there.
या
So it's like it's a mini India in Manipur. It's an in entire Northeast, जैसे uh, अरुणाचल में, नागालैंड में, uh, मिजोरम में, like in Kashmir and Himachal Pradesh, आप ज़मीन नहीं खरीद सकते if you are not a native from that person.
या या
तो Local Manipuri people we also asking, उन्होंने नहीं बोला सिर्फ मैतई के लिए है, वो बोले इंडिजिनस पीपल राइट्स के लिए वो थोड़ा सा देखभाल करो। वो 1950 से शुरू, 1984 से शुरू हुआ था campaign. So it is a long campaign जो, जो इस जो मसला चल रहा था। But as to come to your point, yes, if media had taken the issue up, which is there in this state, taken up, dissected in such a way, then things could have been brought to light.
नहीं,
That is
या देखो दीप,
मैं, मैं,
true.
दीपक
Yeah, yeah,
मैं देखो जी
नहीं, एक सेकंड दीपक, हमारा ये कहना है कि अगर एनएससीएन खापलांग फैक्शन पर बैन का एक नोटिफिकेशन जारी होता है,
yeah.
जी हाँ,
फ्रंट पेज चैनल्स में नीचे आने लगता है, एक आध कहानी भी हो जाती है उस पर, लेकिन इतना बड़ा इशू जिसमें इंटायर पॉपुलेशन Manipur की इन्वॉल्व हो जाती है, चाहे इस पक्ष में या उस पक्ष में। इस बार आमतौर पे देखा गया कि कुकीज़ और आ, जो नगज हैं वो एक तरफ हो गए, एक भले वो आपस में एक होकर नहीं लड़े लेकिन एक तरफ दिखे।
ट्राइबल राइट्स के लिए एक साथ हो गए।
जी हाँ, या, या और दूसरी तरफ एक तरह से सरकार और दूसरा जो मैती जो एक बहुत वहाँ का बड़ा समूह है वो लगा कि निशाने पर दोनों हैं। तो ये जो स्थितियाँ बनी हैं ये कोई मुद्दा ही नहीं मीडिया में दिखा, खासकर यहाँ
नेशनल मीडिया में नहीं बना, बट आप अगर आप लोकल मीडिया उठाएंगे Manipur का, लास्ट पिछले तीन महीने से हर रोज़ सुर्खियों में यही आ रहा था, जॉइंट एक्शन कमेटी जो ये डिमांड कर रही थी इनर लाइन परमिट, और ये उनकी मेन डिमांड थी इनर लाइन परमिट की।
इनर हम्म,
शुरू वहीं से हुआ था।
सरकार ने तो ये दो तीन बिल अमेंडमेंट करके उसमें साथ में लगा के डाल दिए, जो मुसीबत में फंस के खुद। बेसिकली ये जो डिमांड एजिटेशन चला Manipur में पिछले तीन महीने से आप देख रहे हो जो गड़बड़, उसमें joint action for demand committee of inner line permit था, इन लोगों की डिमांड थी। उसी के डेमोन्स्ट्रेशन में एक रॉबिन हुड मारा गया था, एक लड़का यूथ, जिसका उन्होंने बॉडी लेने से मना कर दिया कि जब तक बिल पास नहीं होगा हम उसकी बॉडी नहीं रिसीव करने देंगे।
या।
उसकी बॉडी रिसीव करी उन्होंने थर्ड सितंबर को, बिल पास होने के बाद। अब सरकार उस पर मेमोरियल की जगह भी दे रही है बनाने के लिए। तो मेरे ख्याल से सरकार के जो एक्शन हैं उसी से ट्राइबल्स को डाउट हुआ। जब जिस दिन ये बिल पास हुआ है इकतीस अगस्त को, उस दिन चारों डिस्ट्रिक्ट में ट्राइबल्स ने बंद की कॉल दी हुई थी। सरकार को सेंसिटिव होना चाहिए था कि अगर बंद की कॉल दी गई है इन बिल्स के अगेंस्ट, उनको सुनना तो सुन तो सुनना तो चाहिए था कि क्यों कर रहे हैं।
लेकिन नितिन, एक प्रश्न है जो कल्याण कह रहे हैं, बहुत महत्वपूर्ण है मीडिया एंगल से, क्योंकि हम सियासत पर बात नहीं करेंगे आज, हम अन्य जो पहलू हैं उस पर अलग फोरम है। लेकिन Media Manthan में आज हम ये जरूर समझना चाहते हैं नितिन, जो कल्याण कह रहे हैं कि आखिर वजह क्या है कि भारत का मीडिया जो लगभग नब्बे हज़ार करोड़ का आ, मीडिया माना जाता है, इतनी बड़ी इसमें लगी है पूंजी, इतना विस्तार है, अस्सी हज़ार से अधिक अखबार जर्नल हैं, सैकड़ों चैनल हैं, लेकिन इंटायर नॉर्थ ईस्ट में ये कह रहे हैं कि national bureau, I mean national चैनलों के बड़े अखबारों के वहां पर ब्यूरो खत्म कर दिए गए हैं।
चैनल्स के।
बड़े चैनल्स के। तो अब सवाल इस बात का है क्योंकि हमें जो जानकारी है सेंट्रल इंडिया के बारे में है, इवन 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 और कुछ साउथ वेस्ट इलाके की है कि बहुत सारे जो चैनलों के ब्यूरोज थे वो ख़त्म कर दिए गए, लेकिन इंटायर नॉर्थ ईस्ट से ब्यूरो ख़त्म करना, इस पहलू को कैसे देखते हैं? क्या कवरेज में जो कोताही या कंजूसी दिख रही है वो सायास है, लापरवाही है, अनजानी है या एक योजना के तहत है?
नहीं, मैं योजना तो नहीं कहूँगा, पर ये ज़रूर कहूँगा एक सिचुएशन है कि खास करके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कंसोलिडेट कर रहा है, उनके फंडिंग सोर्सेज वैसे ही क्रंच पे हैं, जनरली जॉब्स कम होती जा रही हैं, reporting पे खर्चा कम होते जा रहा है। और ऑब्वियसली ऐसे मौके पे कोई भी मालिक अगर सोचेगा कि कहाँ पैसा काटूँ, कहाँ खर्चा कम करूँ, ऐसी जगह कम करूँगा जहाँ से मुझे कोई रेवेन्यू नहीं आ रहा है, तो नॉर्थ ईस्ट एक डिफ़ॉल्ट वर्जन बन जाता है कि यहाँ से हटा दो। दूसरा बहुत आसान है, मैं अगर आपको एक पैरेलल दूँ कि जो आप एस्पिरेशनल एक्सप्लोजन जो एक तरीके से हुआ है Manipur में बिटवीन डिफरेंट कम्युनिटीज़, वहाँ के लोगों जिनको जॉब्स नहीं है, जो इनसिक्योर फील करते हैं, चाहे उसको लैंड के रिसोर्स के तरीके से देखते हैं या डिसअपेयरिंग रिसोर्सेज के तरीके से देखते हैं। मैं कहूँगा अगर गुजरात में जो पटेल मूवमेंट आप देखें एकदम पैरेलल है, उसमें भी एक एस्पिरेशनल डिमांड है, एक अच्छे मतलब अच्छे वर्ग की, ऐसा नहीं कि बहुत पिछड़ा हुआ वर्ग है, पावरफुल वर्ग की डिमांड है कि उनके एस्पिरेशंस पूरे मीट नहीं हो रहे हैं जो हुआ था। सेम कॉन्वर्सेशन हमने दिल्ली में उठा के इतने विशेषज्ञों ने उस पर इतनी बात कर सके, क्योंकि हम पढ़ते आए हैं, हम समझते आए हैं, हम मानते हैं वो हमारा हिस्सा है, वहाँ की जो पॉलिटिक्स होगी उसका असर दिल्ली पे पड़ेगा। नॉर्थ ईस्ट का हमें बहुत अच्छी तरह पता है कि पॉलिटिक्स सात एमपी हैं, कुछ होगा भी तो हमारे पे इतना फर्क नहीं पड़ेगा, फर्क बाहर की तरफ पड़ेगा। तो हम लोग पढ़ना भी नहीं चाहते, एक सेंस ऑफ हिस्ट्री भी नहीं है उस इलाके की जिस कॉन्टेक्स्ट में डाल के हम देख सकें। वरना मैं सोचता हूं कि अगर Manipur में दो महीने से बंद हुआ होता, कोई अच्छा पत्रकार जिसको वहां की हिस्ट्री का सेंस होता वो पहले ही जानता है कि विस्फोट होने वाला है। सेंस, क्योंकि एक सेंस ऑफ हिस्ट्री होता, वो सेंस ऑफ हिस्ट्री है नहीं, इसलिए हम इंतजार करते हैं जब तक कुछ लाशें सामने ना आ जाएं, जब तक वहां पे गोलियां ना चलें, तब तक हम जाते नहीं हैं।
एग्जैक्ट। कल्याण, फिर एक महत्वपूर्ण बात आई है सामने। देखो आ, आ, ये जो sense of history, I mean घटनाक्रमों के की रोशनी में अगर आप देखें, नॉर्थ ईस्ट ठीक है, उसके पास आपको देने के लिए मीडिया को बहुत कुछ नहीं है, पैसा नहीं है, विज्ञापन नहीं है। मेरा यकीन है एक जर्नलिस्ट के रूप में कि रेस्ट ऑफ कंट्री और पूरी दुनिया के लिए भी बहुत खूबसूरत, रीडेबल या दर्शनीय कहानियां होंगी। क्या हम इस जर्नलिस्टिक एंगल से नहीं देखते? क्या हमने journalism में मेन स्ट्रीम मीडिया का जो डोमिनेंट सेक्शन है उसने आ, केवल लाभ हानि का गुणा लगाने, भाग लगाना चालू कर दिया है? कोई जर्नलिस्टिक जो एथिक्स का सवाल है, कवरेज का सवाल है, वो हमने ख़त्म कर दिया है।
जी, एक तरह से ख़त्म कर दिया, क्योंकि एक तो सही है कि नॉर्थ ईस्ट में मार्केट इकोनॉमी नहीं है कि जहाँ से आपको या न्यूज़पेपर या चैनल्स को एडवर्टाइजमेंट्स आए, इसीलिए एक तो उन, उन्होंने from economic point of view एक नॉन फिजिबल आइडिया है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जो रिपोर्टर कलकत्ता या दिल्ली से जाके कवर करेगा, दो तीन दिन रहेगा, ये नॉर्थ ईस्ट के जो इंट्रिकेसीज है, जो नॉर्थ ईस्ट मान यू आठ स्टेट है, नॉर्थ ईस्ट बोलने में तो हम यहाँ से नॉर्थ ईस्ट बोल देते हैं, वहाँ आठ स्टेट है और आठों स्टेट के अलग अलग प्रॉब्लम है।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि आठों स्टेट के सिमिलर प्रॉब्लम है गुवाहाटी में बैठ के कवर कर दिए। आठों स्टेट के Manipur के अलग प्रॉब्लम्स है, मिजोरम के अलग प्रॉब्लम्स है, मेघालय के अलग से, अरुणाचल के।
अच्छा।
तो ये जो रिपोर्टर यहाँ से जाएगा वो दो दिन में क्या समझेगा प्रॉब्लम को और क्या रिपोर्ट करेगा वो?
जी। बिल्कुल। मतलब बिना बिल्कुल संक्षेप में हमारे पास वक्त खत्म हो चला है इनफैक्ट हम ये समझना चाहते हैं कि इसका मतलब ये तो ज़रूर है जो आप सब लोग कह रहे हैं कि बाहर से जाकर दो दिन में नॉर्थ ईस्ट को समझना और रिपोर्ट करना, किसी क्राइम की बड़ी स्टोरी को आप कवर कर सकते हैं, लेकिन अंदर से बहुत सारी चीज़ों को कवर करना बहुत डिफिकल्ट है।
हाँ बिल्कुल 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 हाँ।
क्या होना चाहिए आपके हिसाब से मीडिया पर्सपेक्टिव से?
Media perspective, first of all North East में there are many many media people also are very good.
क्या?
उन लोगों को आप आप कांटेक्ट में रहिए। इट्स नॉट दैट कि हम दिल्ली से जाना है, गुवाहाटी से जाके नागालैंड का रिपोर्ट करें, you can always tie up, you know.
लेकिन लेकिन क्या जो हमारे पब्लिक ब्रॉडकास्टर्स हैं, क्या वो ये काम ज़्यादा बड़े पैमाने पर कर करने की स्थिति में हो सकते हैं? क्योंकि उनके पास न्यूज़ को लेकर, अपने समाज को लेकर, देश को लेकर शायद ज़्यादा सरोकार उनके घने हैं।
See, nation building media has an important role in nation building.
जो आप कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, नेशनल इंटरेस्ट में we have to take the entire nation at par, जो नहीं हो रहा नॉर्थ ईस्ट के।
या मुझे लगता है आप लोगों की आज की जो चर्चा में जो बात साफ निकलती है कि मेन स्ट्रीम मीडिया का बड़ा हिस्सा, जिसको उसके आलोचक, उसके समीक्षक बेहद कारपोरेटीकृत मीडिया भी कहते हैं, हो सकता है उसके बाजार से जुड़े सरोकारों के बीच नॉर्थ ईस्ट की जटिलताएं और जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं वो समझ में ना आती हों, या वो ये आ, नहीं उनको लगता हो कि ये काम की हमारे है, क्योंकि मार्केट का सवाल है, मुनाफे का सवाल है।
वो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं।
लेकिन जो लोक प्रसारक हमारे देश के हैं, जो प्रिंट के बड़े प्रिंट में जो बड़े अखबार बहुत पहले से काम कर रहे हैं और जिन्होंने खबरों के सरोकार से अपने को अलग नहीं किया है, आज भी जिनका कमिटमेंट है, मुझे लगता है कि उन्हें इस विषय पर ज़रूर गौर करना चाहिए। इन शब्दों के साथ Media Manthan के आज के इस चर्चा में भाग लेने के लिए आप चारों लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए राज्यसभा टेलीविज़न।